Good morning students in class tenth last lecture में हमने डिस्कस किया था कि एक कॉन्वेक्स mirror है कॉन्केव mirror है, वो कैसे इमेज फॉर्मेशन करता है, ठीक है? तो उसके हमने जो टोटल सिक्स केसेस थे, उनको भी हमने डिस्कस कर लिया था। जो आज का जो नेक्स्ट टॉपिक है that is image formation by convex mirror तो कॉन्वेक्स mirror क्या होता है? इस तरह से, जहाँ पर अंदर से पॉलिश होती है और बाहर से एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है, ठीक है? तो हमें इमेज फॉर्मेशन से पहले कुछ पॉइंट्स है जिनको हमें ध्यान रखना पड़ेगा। नंबर वन है, अगर हम कोई भी एक कॉन्वेक्स mirror बनाते हैं तो ये लाइन क्या कहलाती है? प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है? तो ये प्रिंसिपल एक्सिस है और यहाँ पर अगर हम जो सेंटर ऑफ़ कर्वेचर है उसको सी से नोट करते हैं, यहाँ पर इस पॉइंट को हम पी से नोट करते हैं, जिसको बोलते हैं पोल ऑफ़ द mirror. यहाँ पर इन दोनों के बीच में एक पॉइंट होगा जिसको बोलते हैं प्रिंसिपल फोकस, ठीक है? तो आपने ध्यान रखना है, अगर कोई भी रे ऑफ़ लाइट पैरेलल आती है प्रिंसिपल एक्सिस के तो वो हमेशा डाइवर्ज होकर क्या हो जाएगी, ऐसे डाइवर्ज हो जाती है। अगर उस रेज को हम पीछे की तरफ़ लेके आते तो वो हमें ध्यान रखना है हमेशा प्रिंसिपल फोकस पर कट करेगी, ठीक है। सेकंड केस है, अगर कोई भी ray of light principal focus के अलोंग आएगी तो वो क्या करेगी, रिफ्लेक्ट होकर पैरेलल हो जाती है प्रिंसिपल एक्सिस के, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड केस हमें ध्यान रखना है। थर्ड केस में क्या होगा, अगर कोई भी ray of light centre of curvature के अलोंग आती है तो वो रेज हमेशा रिट्रेस कर जाएगी ओरिजिनल पाथ को, ठीक है, और वापस उसी पाथ से होकर वो वापस मुड़ जाती है, ठीक है। फोर्थ केस में क्या है, अगर कोई भी रे ऑफ़ लाइट पोल के ऊपर आकर इंसिडेंट होगी तो हम देखेंगे वो नॉर्मल के साथ या प्रिंसिपल एक्सिस के साथ कितना एंगल बनाती है, उसको बोलेंगे एंगल ऑफ़ इंसिडेंस। तो जितने एंगल से इंसिडेंस होगी उतने ही एंगल से वो क्या करेगी, रिफ्लेक्ट हो जाती है, जिसको बोलते हैं एंगल ऑफ़ रिफ्लेक्शन, ठीक है। अगर हम इसको पीछे की तरफ़ लेके जाएँगे तो वो इस तरह से चली जाएगी, ठीक है। तो जो इमेज फॉर्मेशन में हमारी हेल्प करेगी, ठीक है बेटा। तो ये चार पॉइंट्स हमें ध्यान रखने हैं। इसके बाद अब हम पढ़ेंगे image formation by convex mirror. तो कॉन्वेक्स mirror है, कैसे इमेज बनाएगा, तो हमारे पास देखो यहाँ पे बेसिकली वैसे दो केस हो सकते हैं, ठीक है। कॉन्केव में सिक्स केस हो सकते हैं, यहाँ पर मेनली टू केस हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर केस वन क्या होगा, when the object is placed at infinity. अगर कोई भी कॉन्वेक्स mirror है और उसके सामने जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पर रखा है, इन्फिनिटी पर। इन्फिनिटी पर है तो वहां पर जो ये मैंने डॉटेड लाइन दिखाई है, इसका अर्थ है कि जो हमारी रेज आ रही है वो कहाँ से आ रही है, इन्फिनिटी से, ठीक है। तो ये सबसे पहले कॉन्वेक्स mirror हमने बना दिया, इसका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर उसको सी से नोट कर लिया, ये मिड पॉइंट है mirror का उसको पोल हमने नोट कर लिया, और इन दोनों पॉइंट के बीच में जो पॉइंट होगा that is focus, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट है तो वहां से हमेशा पैरेलल रेज आती हैं, ठीक है। तो वहां से रेज कैसे आएंगे, हमेशा पैरेलल। अगर कोई भी पैरेलल रेज आएगी तो वो क्या करेगी, डाइवर्ज होकर ऐसे मुड़ जाएगी। अगर हम उनको पीछे की तरफ लेके आते तो हमेशा फोकस के ऊपर आकर कट करेंगी, तो वहीं पर हमारी इमेज बनेगी, ठीक है। अब इमेज कैसी है, देखो जिस साइड ऑब्जेक्ट है उससे दूसरी साइड इमेज बनेगी, तो उसको क्या बोलोगे, वर्चुअल इमेज। क्या बोलते हैं, वर्चुअल इमेज। कैसी इमेज बनी है बेटा, एक पॉइंट के साइज की बनी है, तो हम क्या लिखेंगे, पॉइंट साइज्ड इमेज। और कहाँ पर बनी है बेटा, इमेज फॉर्म्ड एट एफ, तो प्रिंसिपल फोकस के ऊपर बनेगी, ठीक है। और कैसी है बेटा, इरेक्ट बनेगी। वैसे हमें दिखाई नहीं देती इसमें इरेक्ट है या इन्वर्टेड है, तो हम इसमें क्या बोलते हैं, इरेक्ट बनेगी, क्योंकि नेक्स्ट केस से हमें अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। आपको याद रखना है कि कभी भी कॉन्वेक्स mirror है वो इन्वर्टेड इमेज नहीं बना सकता, वो हमेशा कैसी बनाता है बेटा, इरेक्ट इमेज, ठीक है। तो इसके बाद केस टू है। केस टू में क्या है, when object is placed near the convex mirror. तो अब हमने देखो ये कॉन्वेक्स mirror लिया, अब ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा क्लोज ले आए, mirror के पास ले आए, ठीक है। तो यहाँ पर ये पोल, ये प्रिंसिपल फोकस, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। तो हमने ऑब्जेक्ट को किससे नोट करना है, ए बी से। तो सबसे पहले पैरेलल रेज, तो ये क्या करेगी, डाइवर्ज होकर चली जाएगी, और अगर इसको पीछे की तरफ लेके आओगे हमेशा प्रिंसिपल फोकस पर आकर कट करेगी, ठीक है। दूसरी रेज मान लेते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर के अलोंग आ रही है, तो जिस रास्ते से आएगी उसी रास्ते से वो वापस रिट्रेस कर जाएगी ओरिजिनल पाथ को। तो जहाँ पर ये दोनों रेज आपस में कट करेगी वहाँ पर हमारी इमेज बनेगी ए डैश बी डैश, ठीक है, ओके। तो ये हमारी इमेज बनेगी। तो यहाँ पर देखो जिस साइड ऑब्जेक्ट है उससे दूसरी साइड इमेज बनी है, तो कैसी है, वर्चुअल इमेज, ठीक है। और कैसी है बेटा, डायमेंस्ड इमेज, क्योंकि ऑब्जेक्ट से छोटी है, ठीक है। और यहाँ पर देखो इमेज फॉर्म्ड कहाँ पर बनी है बेटा, पी और एफ के बीच में ही बनेगी हमेशा, ठीक है। और कैसी है, इरेक्ट इमेज, ऊपर की ओर बनी है प्रिंसिपल एक्सिस से, तो कैसी बनेगी, इरेक्ट इमेज, ठीक है बेटा। तो ये है हमारे दो केस जहाँ पर हम कॉन्वेक्स के द्वारा इमेज फॉर्मेशन पढ़ते हैं, ठीक है। तो आपने इस लेक्चर को अच्छे से तैयार करना है, समझ में आना चाहिए, ठीक है।